Hello everyone, good afternoon everybody, so guys, आप सभी को पता है, इलेक्टिकल इंजिनियर्स के लिए काफी जाधा वेकिंसी निकल रही है, अला-ला के स्टेट से, और अगर हम बात करते हैं, चाहे मद्र पिदेश का एलेक्टिसिटी बोर्ड हो, चाहे हम बात करते हैं, उतराखन का एलेक्टिसिटी बोर्ड काफी जाधा है, ये number of vacancies कहीं से भी कहीं तक कम नहीं है, चली ज़रा देख लेते हैं, ये क्या चीज़ है, तो जैसे कि junior engineer को गुजरात के अंदर विद्युत सहायक बोला जाता है, और यहाँ पे आप junior engineer की ही vacancies आई होई है, पूरे के पूरे discoms के अंदर, यानि कि distribution में, और साथ ही साथ में jet को, यानि कि transmission में, number of vacancies समझने के पहले ये देख लेते हैं, कि कौन बच्चा eligible है, सबसे पहले qualification की बात करता हूँ, तो full time B, BTEC होना चाहिए, यानि कि diploma वाले बच्चों को यहाँ पर इन्होंने allow नहीं किया है, जैसा कि आपको पता है कि junior engineers के लिए diploma ही, एक minimum eligibility होती ही, बड़ गुजरात के अंदर allow नहीं किया गया, full time B, या तो electrical में होनी चाहिए, या तो BTEC electrical में होनी चाहिए, मतलब अगर आप electrical and electronics में भी है, तो भी आप eligible होंगे, ऐस सच यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, इसके बाद आपको बोला गया है, कि 55 प्रतिशत होन पर देंगे, लेकिन उसके बाद से फिर आप लोगों का है ना, इस particular pay band के अंदर salary मिलेगी और मुझे ये देखके बड़ अच्छा लगा, कि गुजरात के अंदर junior engineer की salary काफी बहतर है, as compared to other states, 45,000 आपकी जो salary है, वो basic pay है, जो कि अपने आप में काफी बहतर है, इसके बाद अगर हम बात करते हैं, तो candidates के पाथ एक अच्छा knowledge होना चाहिए, computer operations का, और English और गुजराती language पे अच्छा command होना चाहिए, और अगर हम बात करते हैं, तो age limit 35 रखी है, reserved के लिए 40 रखी हुई है, और अगर हम बात करते है, females को 5 साल का relaxation दिया हुआ है, और age से आप मुझे न अगर हम बात करते हैं, अगर हम बात करते हैं, exam form जो स्टार्ट होने वाला है, वो 12 मार्च से होने वाला है, last date जो है, इस exam की वो, मतलब form फिलब की वो 1 April है, इसके अलावा बात कर लेता हूँ, online application form आप भरेंगे, और exam जो है, वो आपका online examination है, लेकिन exam के बारे में जरा समझ लेते हैं, exam जो है, वो one day exam नहीं है, दो stages का exam है, और दो stages मतलब, पहले आपका tier 1 होगा, उसके बाद tier 2 होगा, tier 1 में जो बच्चे qualify करेंगे, वो tier 2 में बैठेंगे, ठीक है, चलिए, और tier 1 में कितने बच्चे qualify करेंगे, tier 1 में minimum 2000 बच्चे qualify करेंगे, यानि कि पहले आपको tier 1 clear करना है, sir, tier 1 कैसा जारा बताएंगे आप, बिल्कुल मैं बताता हूँ, tier 1 का इन्होंने syllabus के तौर पे exam pattern दिया है, और इन्होंने यहाँ बताया है, जो question paper है, वो आपका basically English language में होगा, ठीक ह और मतलब बाकी किसी language में नहीं है, तो 25 question आप से पूछे जाएंगे, reasoning के और 25 question आप से पूछे जाएंगे, quantitative aptitude के, जो की काफी easy आता है, jetco के paper में, फिर 15 number की आपकी अंग्रेजी रखी, English रखी हुई है, इसके बाद बात करते हैं, 15 number की गुजराती language भी इन्होंने दी हु देन अगर हम बात करते हैं, तो खुलमला के सारे शुद्धी है ना, समुच भाग्ये और विद्यार या समानार्थी शब्द या भाषा शुद्धी ही आपको लिखी हुई है, इसके बाद बात करता हूँ, computer knowledge तो 20 question आपकी computer knowledge के हैं, जो की basic fundamental पूछेंगे, ये tier 1 खतम होता ह tier 1 में कोई technical नहीं, आप चलते हैं second tier पे, तो tier 2 में ने बोले हैं, ये 100 number का पूरा technical पूछेंगे, कोई non-tech नहीं, तो tier 1 नहीं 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 non-tech रख दिया, tier 2 नहीं technical रख दिया, चीक है, ये आपका पूरा technical का syllabus है, आप देख सकते हो बड़िया तरीकर से, लेकिन बात चाहता है, genuine तैयारी करना, वो शुरुआत से अपने आपको tier 1 और tier 2 दोनों के लिए लेके चलना, ताकि उसका दोनों clear हो, क्योंकि मुझे नहीं लगता है कि tier 1 और tier 2 में आपको कोई बहुत जादा time मिलने वाला है, चले, तो ये आपके पास यहां पे इन लोग ने बता दि हो जाएगा, तो ये सारी चीज़े आप लोगों को यहां पे दी हुई, अब आती ये बात क्या other state वाले भर सकते हैं, ठेक है, या other state का भरने चाहे कोई बच्चा, तो कैसे भर सकता है, या नहीं भर सकता है, इसकी उपर मेरी एक और वीडियो आईगी, जब मैं बताऊं, other states के लिए qualification है, या नहीं है, पहला point, दूसरी बात, other state के बच्चों को भरना चाहिए, या नहीं भरना चाहिए, दूसरी point, और जो गुजरात के बच्चे हैं, या जो भी बच्चा है लिजिवाले, उनको कैसे अपनी तयारी को प्रोसीड करना है, उन सभी को वतांगा, जैसा आफिजारे बच्चे अब तो इनके अंदर सिलेक्ट होने ही वाले है, तो बड़िया तरीक से पर्परेशन करेंगे, बड़िया तरीक से सारी चीज़े करेंगे, सेशन को लाइक कर लिजएगा, चैनल को सब्स्ट्राइब कर लिजएगा, मेरी विर वीडियो आएंगे इसक उपर और बढ़िया तरीक सा अउपरेट करते हैं so thank you very much bye bye take care and love you everybody